Hello students, this is Firdaus. I am your math teacher. Today I am going to teach you class 9 mathematics. So without any further ado, let's start our class. Today I am going to solve exercise 1.3 of very first number. That is, in first number you have asked to, uh, you have to identify whether the this, uh, fraction has a decimal, uh, terminating decimal or non-terminating decimal. Okay, आपको ये दिया हुआ है 36 बाई हंड्रेड और आपको यहाँ पे रिकग्नाइज करना है कि आपका टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है, कैसा आपका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन हो सकता है इसका, वो आपको यहाँ पे रिकग्नाइज करना है। चलिए मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, विदाउट एक्चुअल डिवीज़न, बिना एक्चुअल डिवीज़न किए, बिना डिवाइड किए कैसे आप पता करोगे कि क्या है आपको। So how can you identify without the simple division. So first see the denominator. If, if the prime factorization, prime factorization of denominator are in the form of, in the form of 2 to the power n into 5 to the power n, इस फॉर्म में अगर आपका डिनोमिनेटर का प्राइम फैक्टर, फैक्टराइजेशन रहता है तो that means वो आपका क्या हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा आपका, वो आपका क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। ठीक है, then, then the given, given, uh, rational number और एक given, uh, given rational number has terminating decimal expansion. Okay, terminating decimal expansion आपका होगा। ठीक है, कब, जब आपका क्या होगा, डिनोमिनेटर का prime factorization two whole to the, uh, two the power n into five to the power n, यानी कि 2 के पावर भी सेम होगा, 5 के पावर भी सेम होगा। तो चलिए कैसे यहाँ पे चेक करना है वो मैं बता रहा हूँ आप लोग को। फर्स्ट आपका ऑलरेडी आपको गिवन है इन क्वेश्चन नंबर 1, आप देख पा रहे हो ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है। That means ये तो आपका जब आप 100 का ये करोगे प्राइम फैक्टर्स, करना भी नहीं पड़ेगा यहाँ पे, 250 जा, 225 जा एंड 55 जा। ओके, तो here 2 to the power square and 5 to the power square, so this is your terminating decimal. 36 by hundred is your terminating decimal. लिख देना वहाँ पे 36 by hundred has a terminating decimal because the prime factor of denominator is in the form of 2 to the power n and 5 to the power n. That's why this is your terminating decimal. And here, here you have at the denominator 11, and the prime factorization of 11 is what? Uh, 11 1 ja. So this is your non-terminating, this is your non, non, non-terminating decimal, non-terminating Decimal expansion, non terminating decimal expansion. तो इसका नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन होगा why the denominator का जो आपका फैक्टर है वो 11 है और 2 और 5 के फॉर्म में नहीं है। अगेन यहाँ पे एट फोर जा thirty two plus thirty two plus one, thirty three by eight. Here आपका जब भी 8 का आप क्या करोगे, प्राइम फैक्टराइज करोगे तो टू फोर जा टू टू जा टू वन जा, तो आपका 8 का फैक्टर क्या आया, 2 पावर क्यूब आया। तो ये भी आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। वाई? अगर आप यहाँ पे 2 टू the power cube है तो आप यहाँ पे 5 to the power cube extra आप लगा सकते हो। 2 टू the power cube यहाँ पे अगर 5 तीन 5 लगाएँगे, देखो two into five, two into five, two into five, ये थ्री टू है और तीन फाइव और एक्स्ट्रा लगा दो तो क्या हो जाएगा, टेन टेन एंड टेन। और जो भी आपका डेसिमल, अ, डेसिमल नंबर होगा नीचे, अगर आपका ये सॉरी डेसिमल फ्रैक्शन होगा तो वो ऑलरेडी आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल होता ही है। तो यहाँ पे अगर आप थ्री फाइव से और इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये खुद से किया आप, तो यहाँ भी आपको 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो it is also a, it is also a terminating decimal. Why? The factor of denominator is in the form of 2 to the power n and 5 to the power n. ठीक है, नहीं है तो उसको बनाना पड़ेगा। अगर सपोज करो इसका प्राइम फैक्टराइज करते करते आपका 2 और 3 के फॉर्म में आता तो फिर नहीं होता है। अगर सिर्फ 5 रहता, सपोज करो 5 रहता 4, तो क्या करते हैं इसके साथ 2 को 4 को मल्टी टू, आ, मतलब टू टू the power 4 से मल्टीप्लाई कर देते हैं ऊपर नीचे, denominator with numerator and denominator. तो ये आपका इस तरह से आपका हो जाएगा। ठीक है, तो फिर यहाँ पे क्या करना है, ये आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल हो गया। अब यहाँ पे आपको, आप यहाँ भी करो 400 का प्राइम फैक्टराइज करो, टू टू जा, टू वन जा, टू फाइव जा, टू ट्वेंटी फाइव जा, फाइव, आ, फाइव जा। सो यहाँ पे आपको क्या देखो 2 2 और 5, तो क्या ये डेसिमल एक्सपेंशन होगा? हाँ हो जाएगा। टू टू the power 4 और five to the power square, तो इस फॉर्म में है, यानी कि पावर एम एन हो सकता है, लेकिन अगर इसको बनाना पड़ेगा आपको, जो आपकी क्लास 10 में है, इसको बनाना पड़ता है एक्सपेंशन, तो यहाँ पे और फाइव टू रख करके आप इसको कर सकते हो। तो ये आप, ये भी आपका क्या होगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा, because the prime factorization of a denominator is in the form of 2 to the power m and 5 to the power n के फॉर्म में आपका है, तो इसलिए ये भी आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। तो ये होगा, ये, ये भी होगा और ये नहीं होगा और ये होगा। तो इस तरह से जो क्वेश्चन बचा आप इसको खुद से करो। Next question number, next in question number 3 you have to express in the form of p by q of a given decimal. So here you have given a pure recurring. Pure recurring means what children? Uh, if the number is repeated after just after the decimal point, अगर जस्ट डेसिमल पॉइंट के बाद कोई नंबर अगर रिपीट हो रहा है तो वो आपका क्या होता है, प्योर रिकरिंग में होता है। ये आपका क्या है, प्योर रिकरिंग में है, प्योर रिकरिंग में है। ये वाला क्या है आपका, मिक्स्ड रिकरिंग में है।
ये वाला क्या है आपका मिक्स्ड रिकरिंग में है, तो ये आपका है। तो अब यहाँ पे कैसे करते हैं, इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, तो दोनों का तरीका अलग-अलग भी है, आप एक ही तरीके से भी बना सकते हो, लेकिन आपको बस डेसिमल का सब्ट्रैक्शन आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए। तो first you have to let, I am going to solve question number 1 और 3 of 1 first. So first of all you have to take let x is equal to 0.6 and the bar, that means 6 is repeated continuously, बहुत बार रिपीट हो सकता है। Take equation number 1, and here, <clears throat> here one digit is repeated, आपको one digit is, sorry, one digit is repeating. So, uh, multiplying, multiplying by 10 on both side, on both side. If, uh, if you have given the repeating term that is in one digit, so you have to multiply by 10. If two digits, then you have to multiply by 100 on a both side, on both side, this equation number 1. So 10 into x, what? 10x. And whenever you have multiply, that is 0.6 into 10, suppose, suppose here 0.66 into 10, so 66 1 ja 66, and here 1 0, and, uh, how many digits here? 1 2, so 1 2 6.6. So here you have to write 6.666. यहाँ पे आपका कंटिन्यूसली कितना भी 6 बैठा हो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि रिपीट हो रहा है, ये 3 बैठाओ 4 बैठाओ कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये रिपीट हो रहा है। After that subtract, subtract equation 1 from equation 2. After that you have to subtract this from this. So that means 10x minus x, LHS वाला LHS के साथ, and here you have 6.666 dot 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 means continuously repeat हो रहा है, minus 0.666, ये रिपीट हो रहा है, ठीक है। So 10 out of, uh, 10 out of, uh, 1, that is 9x, 9x, and here see one thing, uh, after the decimal point the 6 is repeated in infinitely, मतलब बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है, यहाँ भी रिपीट हो रहा है। तो फ्रॉम डेसिमल्स यहाँ भी पूरा 6 6, यहाँ भी 6 6, सब क्या मिलके क्या हो गया, 0 हो गया। आपको क्या दे देगा, 0 दे देगा। तो उसको लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको ओनली लिखना है 6 out of 0 6. So this will give you x is equal to 6 by 9. So if there is a possibility to simpling, uh, simplifying them, then simplify it. 3 2 ja 6 and 3 3 ja 9. So x you have, that is 2 by 3. So at last, uh, you have to write Hence 0.6 bar is equal to 2 by 3 is your required answer. Okay, so ये प्रोसीजर है आपको। फर्स्ट एक्स लेट करना है, जितना डिजिट पे बार है उससे 10 से मल्टीप्लाई कर देना है, फिर इसको इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, उसके बाद आपको ये करना है, ठीक है। तो ये आपका टोटल प्रोसीजर है जो आप फॉलो करोगे इसको रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। ये मत कर देना जस्ट पॉइंट रिमूव करके 1 0, this is the, that is the wrong, wrong method. Okay, you have to follow this method. Again here, here you have given a mixed recurring number, but you also, uh, you have to follow the same, uh, same process. Here, uh, again so let x is equal to 0.47777 dot dot dot. Nothing to worry, कितने बार भी ले सकते हो आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। So again here see, uh, here, uh, one digit is repeating, so multiplying, multiplying by 10 on both side, multiplying by 10 on both side. So when you multiply 10 into x, that is 10x, and here when you multiply by 10, point, uh, point, uh, change its place, that is 4.7777 dot dot dot, equation 2. Okay, देखिए पॉइंट आता है ना आप लोगों को, 0.477 into 10, so 0.4771 जा, सॉरी 4771 जा 477, और यहाँ पे 0 है पुट कर दिए, कितना डिजिट है 1 2 3, तो एक डिजिट आपका रिप्लेस हो जाता है ना। तो इस तरह से आपको आना चाहिए, डेसिमल का, अ, मल्टीप्लिकेशन आना चाहिए। So, uh, subtract, now subtract, uh, subtract, subtracting equation 1 from equation 2. Equation 2 से आपको इसको माइनस करना है, तो again 10x minus x and 4.777 dot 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 minus 0.4777 dot dot dot. कितना भी लिखो कोई दिक्कत नहीं है, बार बार मैं बोल रहा हूँ इस चीज़ को, तो ध्यान देना, ठीक है। Next here, here you have to, uh, subtract carefully 10 out of 1, that is 9x, and here, uh, first 4.777 dot dot dot, uh, 0 and 0.47777. See, इस पॉइंट के बाद, इस स्टेज के बाद इधर पूरा सेवन सेवन है, यहाँ भी पूरा सेवन सेवन है, देख रहे, देख पा रहे हो आप लोग, ये पूरा आपका सेवन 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 सेवन, तो ये पूरा क्या हो जाएगा जीरो जीरो, that is लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे seven out of four three point यहाँ पे four, that is you have 4.3। So x you have what, 4.3 by 9, replace this point, you got a 10. So x is equal to 43 by 90 is your required answer. So इस तरह से आपको फॉलो करना है। तो आपको कैसा भी गिवन हो, प्योर रिकरिंग और मिक्स्ड रिकरिंग, आपको फॉलो करना है सेम मेथड। तो ये आपका प्रोसीजर है आपको रिप्रेजेंट करने के लिए। जब किसी, अ, डेसिमल के ऊपर बार होगा तो ये प्रोसेस है, ठीक है।
So इस टाइप का क्वेश्चन आपको एक्सरसाइज 1.3 में मिलेगा। और in question number 9 in your book NCERT mathematics class 9 book, uh, you have to identify whether the given, uh, given number is an irrational or irrational. So irrational के लिए मैंने बताया था already, I had, uh, told you in our previous class that, uh, irrational number is what? The number which is neither terminating nor repeating. ना ही वो टर्मिनेट होगा ना ही रिपीटिंग होगा, तो वो क्या होगा आपका इरेशनल नंबर होगा। और जितना भी रूट के अंदर है ना, the number which are not complete square are taken to be in under root, that is also a irrational number. वो रूट के अंदर वाला वो सारा नंबर जो आपका कंप्लीट स्क्वायर नहीं होगा वो भी आपका क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। So I hope you all are understand. Uh, today I am, uh, I discuss two topic about two topic, how to represent, uh, p by q, है ना, how to express, uh, the, uh, given decimal which are in form pure recurring, uh, whether we in or mixed recurring in the form of p by q. And in question number 1, uh, how to identify whether the given, uh, number in your give you, uh, terminating decimal expansion or the repeating terminal, uh, re-, repeating decimal expansion. So, uh, I hope you all understand. Okay class, then thank you.